नमस्ते दोस्तों। तो हर व्यक्ति चाहता है कि उसका लिंग या उसका पेनिस जो है वो उस ज़्यादा लंबा हो, ज़्यादा मोटा हो, और हर आदमी चाहता है कि उसके पेनिस में लिंग में वृद्धि हो। पर क्या कोई आसान तरीका है, क्या कोई बिना सर्जरी के मेथड है जिससे हम पेनिस का साइज़ एक्चुअली जेन्युइनली साइंटिफिकली बढ़ा सकते हैं? मरीज़ हर चीज़ ट्राई करते हैं, ऑयल लेना, दवाइयाँ खाना, पर कोई भी दवाई, टैबलेट या कोई भी ऑयल नहीं है जिसको आप पेनिस पे लगाओ तो उसके साइज़ में वृद्धि हो। साइज़ में वृद्धि करने के सिर्फ तीन ही साइंटिफिकली आज तक डेटा जिस पे है, सिर्फ तीन ही तरीके हैं। पहला है सर्जरी, सर्जरी से डेफिनेटली साइज़ में इंक्रीज़ होता है। सेकंड है पीआरपी या पी शॉट, जिसमें अगेन बेनिफिट देखा गया है। पर एक थर्ड ऑप्शन भी है जो पेनिस साइज़ में इंक्रीज़ करता है और वो है पेनाइल ट्रैक्शन थेरेपी या पीटीटी। आज हम बात करेंगे आपसे पेनाइल ट्रैक्शन थेरेपी के बारे में और पेनाइल ट्रैक्शन थेरेपी में यूज़ होने वाली एक मशीन जिसको Andropenis बोलते हैं। अगर इस वर्ल्ड में बहुत सारी मशीनें हैं, बहुत सारे पंप्स हैं, चाइनीज़ भी आते हैं, दुनिया भर के आते हैं, पर अगर आप मेडिकल ग्रेड की बात करें, मेडिकल ग्रेड मतलब ऐसे पंप्स या ऐसे डिवाइसेस जो मतलब सर्जिकल है, जिनको रजिस्टर्ड है, तो दुनिया में सिर्फ दो ही ऐसे डिवाइसेस है जिनको रजिस्ट्रेशन प्राप्त है या जो मेडिकल डिवाइसेस के रूप में गिने जाते हैं। पहला है Andropenis और दूसरा है restorex। अगर आप इंटरनेट पर जाएंगे तो आप पाएंगे कि सिर्फ ये दो डिवाइसेस है जो यूरोप में और यूएस में एफडीए registered है। एफडीए registered मतलब कि इनको मेडिकल डिवाइस के रूप में माना गया है। Andropenis की जो हम आज बात करने वाले हैं, ये मेरे क्लिनिक पे कई सालों से अवेलेबल है और Andropenis से मेरे क्लिनिक पे आने वाले कई मरीज़ जिनमें लिंग टेढ़ा था या लिंग शॉर्ट था, उनमें size increase as well as टेढ़ापन भी ठीक हुआ है। पर आज तक Andropenis India में एक sex toy के रूप में इंपोर्ट हो रहा था। पर काफ़ी दिनों से हमारी कोशिश थी, मेरी मेरी टीम की कोशिश थी कि जब ये एक मेडिकल डिवाइस है और पूरे वर्ल्ड में ये मरीज़ों में इस्तेमाल होता है और मरीज़ों में इसका इतना अच्छा फ़ायदा है, तो हम इस डिवाइस को इंडिया में भी एक मेडिकल डिवाइस की तरह रजिस्टर करा के इसको प्रॉपर रूट से इंपोर्ट करें और इसको प्रॉपर रूट से आप तक प्रोवाइड करें। तो आज मुझे बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि Andropenis जो ये मेडिकल डिवाइस है, जो ये पेनाइल ट्रैक्शन डिवाइस है, अब इंडिया में ड्रग अथॉरिटी में as a medical device registered है और एज अ मेडिकल डिवाइस ही इंपोर्ट हो रहा है, ताकि आप लोगों को ये वर्ल्ड क्लास डिवाइस का बेनिफिट मिल सके।
क्या है Andropenis? तो Andropenis बेसिकली एक पेनाइल ट्रैक्शन device है। इसके दो पार्ट होते हैं, एक पार्ट होता है जो पेनिस के सर पे लगता है और एक पार्ट होता है जो जिससे पेनिस थ्रू जाता है, और इसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट साइज़ के एक्सटेंडर्स हैं। तो जब हम इस पेनिस device को रेगुलर यूज़ करते हैं, इसको यूज़ करने का तरीका है, कैसे यूज़ करना है, आ, कितने देर यूज़ करना है, इससे कितना बेनिफिट है, उसके बारे में हम कमिंग हफ्तों में बात करेंगे। पर मोटा मोटा ये एक medical device है, medical device है जिसको यूज़ करने से पेनिस का, अगर पेनिस में अगर टेढ़ापन है तो टेढ़ापन ठीक होता है, पेनिस में अगर गांठ है उस कारण से पेनिस छोटा हो गया है तो पेनिस का साइज़ भी इंक्रीज़ होता है। और अगर कोई मरीज़ ऐसा है जिसको ना तो टेढ़ापन है और ना साइज़ कम हुआ है पर वो चाहता है अपने पेनिस का साइज़ इंक्रीज़ करना, तो इस device के रेगुलर यूज़ से जो जो ये device कंपनी कहती है और जो studies कहती है, उन मरीज़ों के अंदर एक से डेढ़ इंच तक का लंबाई और हाफ टू वन इंच तक की मोटाई पेशेंट बिना किसी सर्जरी के सिर्फ इस device के रेगुलर यूज़ से गेन कर सकते हैं। ये होता कैसे है? इसका प्रिंसिपल है बेसिकली प्लास्टिक सर्जरी में, और इसको बोलते हैं माइक्रो टीयर्स। माइक्रो टीयर्स मतलब कि जब हम किसी भी ऑर्गन को बॉडी में, स्पेशली पीनस को कंटिन्यूसली खींच के रखते हैं, तो जो उस पेनिस के टिश्यूज़ है या उस पेनिस के अंदर के जो मसल्स है उसमें माइक्रो टीयर्स मतलब छोटे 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 कट्स डेवलप होते हैं। जब ये कंटिन्यूस प्रोसेस लंबे टाइम तक चलती है तो इन माइक्रो टीयर्स में ग्रोथ होती है और उस ऑर्गन के साइज़ में इंक्रीज़ होता है। ये कॉन्सेप्ट सिर्फ पेनिस पे नहीं, आप अगर इसमें डीप जाएंगे तो ये जो ट्रैक्शन से या स्ट्रेचिंग से जो स्किन की टिश्यूज़ या पेनिस के टिश्यूज़ ग्रो करते हैं, ये कॉन्सेप्ट बहुत सारे ऑर्गन्स में अप्लाई होता है। फॉर एग्जांपल इलिज़ारोव टेक्निक। इलिज़ारोव टेक्निक उन मरीज़ों में इस्तेमाल होती है जिनको अपनी हाइट बढ़ानी है या जिनको अपने हड्डियों को एक्सटेंड करना है, जिसमें जो ऑर्थोपेडिशियन है हड्डियों में छोटे कट्स देकर हड्डी का साइज़ बढ़ाते हैं और मरीज़ की हाइट बढ़ती है। प्लास्टिक सर्जरी, जैसे अगर कभी किसी जगह पे हमें स्किन लगानी है और वहाँ पर पहुँचने वाली स्किन या मसल्स जो है वो कम पड़ जाते हैं, तो जो प्लास्टिक सर्जन है वो टिश्यू के अंदर बलून डाल के कई हफ्तों तक उसको फुला के उस एरिया को बड़ा बनाते हैं और उस एरिया को ट्रांसफ़र करते हैं। अब ये देखने वाले वीडियो देखने वाले कई लोग सोचेंगे कि Doctor साहब जो बता रहे हैं कि ये हो सकता है कि फ़र्जी हो। तो पहले मैं आपको बताऊं कि मैं एक खुद एक यूरोलॉजिस्ट हूँ, एम सी एच यूरोलॉजिस्ट, तो मेरे हमेशा आप तक कोई भी जानकारी पहुँचाने से पहले मैं अपनी studies या अपनी वेरिफिकेशन ज़रूर करता हूँ, ताकि आप तक जो भी नॉलेज पहुँचे वो हमेशा एक्यूरेट हो, क्योंकि मुझे अपना भी लाइसेंस और अपना भी फ्यूचर सिक्योर रखना है। ये device U S F D A, U S F D A मतलब वर्ल्ड का सबसे मुश्किल काम। ये device US FDA registered है और इंडिया एफडीए रजिस्टर्ड है। यूएस एफडीए रजिस्टर्ड पूरे वर्ल्ड में सिर्फ दो ही डिवाइसेस है, एक ये है और एक restorex है। सेकंड, ये डिवाइस यूरोप के अंदर Class 1 medical device के रूप में रजिस्टर्ड है। ये डिवाइस वर्ल्ड ओवर अवेलेबल है। ये डिवाइस कनाडा में, यूएस में, ऑस्ट्रेलिया में, यूके में, not as a sex toy but as a proper certified medical device available है। इस डिवाइस पे बहुत सारी स्टडीज़ है। आप एक रीसेंट आर्टिकल है Doctor हेलस्ट्रॉम का, अगर आप जाएंगे इंटरनेट पे तो AUA, American urological association की जर्नल है, उस जर्नल ऑफ यूरोलॉजी में इसका एक रिव्यू आर्टिकल है जिसमें इन्होंने इस डिवाइस से की गई पिछले, ये डिवाइस 2001 से अवेलेबल है और पिछले 21 साल में इस डिवाइस से हुई हर स्टडी का रिव्यू किया है और हर स्टडी में बार बार ये सामने आया है कि इस डिवाइस को यूज़ करने से पेनिस का साइज़ भी इंक्रीज़ होता है, गर्थ भी इंक्रीज़ होती है, टेढ़ापन भी ठीक होता है। ये डिवाइस यूजुअली हम यूज़ करते हैं हमारे मेडिकल मरीज़ों में, पेरोनीज डिजीज़ के, डायबिटीज़ के मरीज़ जिनमें लिंग टेढ़ा हो गया है या जिनमें लिंग छोटा हो गया है, प्रोस्टेटेक्टमी के पेशेंट जिनमें सर्जरी की वजह से पेनिस छोटा हो गया है, या ओल्ड पेशेंट जिनके अंदर टेस्टोस्टेरोन या जो ये ब्लड सप्लाई की वजह से पेनिस छोटा हुआ है, हर कंडीशन में पाया गया कि इस डिवाइस को यूज़ करने से लेंथ भी बढ़ती है, गर्थ भी बढ़ती है और इरेक्शन कैपेसिटी भी इंक्रीज़ होती है। अगर इस डिवाइस के साथ हम एडिशनल प्रोसीजर्स जैसे पीआरपी है या ग्रोथ हार्मोन्स है या एचसीजी एक है या टेस्टोस्टेरोन सप्लीमेंटेशन है या लो डोज टडालाफिल है ऐड करते हैं तो बेनिफिट्स और इंक्रीज़ होते हैं। बीटीडी अब एक्सपेरिमेंट से हटकर रियल साइंस में आ रहा है। ऑल ओवर द वर्ल्ड कई हज़ार यूरोलॉजिस्ट इस डिवाइस को अपने मरीज़ों को देते हैं। पेनाइल इम्प्लांट के पेशेंट्स में जिनमें पेनाइल शॉर्टनिंग हुई है उसमें इस डिवाइस का फ़ायदा है। जहाँ पर भी पेनिस के अंदर साइज़ की वृद्धि करनी है वहाँ ये device main line, main stream science में एंटर हो रहा है। तो अगर आपको अपने पेनिस का साइज़ बढ़ाना है और आप नहीं चाहते सर्जरी कराना तो पेनाइल ट्रैक्शन थेरेपी आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन है। पेनाइल ट्रैक्शन थेरेपी के नाम पे बहुत सारे unregulated devices as sex toys market में अवेलेबल है। मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि instead of buying cheap copies आप एक अच्छे डिवाइस में अपने इन्वेस्टमेंट कीजिए। ये डिवाइस महंगा भी नहीं है। डिवाइस मेड इन स्पेन है, registered across Europe and the US है, scientific studies में इस्तेमाल हुआ है और इसके अच्छे रिजल्ट्स हैं। तो Androextender या Andropenis कंपनी का properly registered as a medical class 1 device जो आज के दिन मेरे क्लिनिक पे अवेलेबल है और धीरे धीरे अक्रॉस इंडिया अवेलेबल हो जाएगा। इसके बारे में पढ़िए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं धीरे धीरे इस डिवाइस का यूज़ कैसे इस्तेमाल करते हैं, कैसे बांधते हैं, कैसे इसका उपयोग करना है वो बताऊंगा। ये डिवाइस कई सालों से मेरे क्लिनिक पे ऑलरेडी यूज़ हो रहा था और उसके अच्छे रिजल्ट्स है, पर अब क्योंकि रजिस्टर्ड है तो हम इसके बारे में ओपनली आपसे बात कर सकते हैं। वीडियो समझ में आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों से शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और अगर आपको पिनाइल साइज़ के बारे में कोई भी डाउट है तो मेरे पिनाइल साइज़ पे बहुत सारे वीडियोज़ हैं, सर्जिकल भी है, नॉन सर्जिकल भी है, उनको देख के आपके काफ़ी सारे डाउट्स क्लियर हो गए। Thank you so much, take care.